नमस्कार साथियों, उम्मीद करते हैं आप स्वस्थ होंगे। HTET 2023 के बारे में नई अपडेट सामने है। HTET 2023 का रिजल्ट अब दोबारा रिवाइज किया जाएगा और लगभग 1308 जो कैंडिडेट हैं और ज़्यादा पास होंगे, क्योंकि चारों सेट में एक प्रश्न के विकल्प ए और सी को सही मान लिया है भिवानी बोर्ड ने, जिस वजह से ये जो रिजल्ट है वो रिवाइज होगा। और अब प्रदेश भर में 1308 परीक्षार्थी और पास हो गए हैं। इनकी बोर्ड द्वारा जल्दी ही बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन करवाकर इनका भी जो परिणाम है वो घोषित कर दिया जाएगा। हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष डॉक्टर वीपी यादव ने बताया कि HTET 2023 परिणाम 18 दिसंबर को ही घोषित हो चुका है, लेकिन कुछ ऐसे क्वेश्चन थे जैसे HTET लेवल 2 परीक्षा के सभी 12 विषयों के प्रश्न पत्रों में सेट ए के प्रश्न संख्या 77, सेट बी के प्रश्न संख्या 61, सेट सी के प्रश्न संख्या 73 और सेट डी के प्रश्न संख्या 63 का फाइनल उत्तर कुंजी में विकल्प ए उत्तर था। उन्होंने बताया कुछ परीक्षार्थियों से इस प्रश्न के संदर्भ में आपत्ति बोर्ड में प्राप्त हुई थी, जिसके कारण वर्णित प्रश्न का विषय विशेषज्ञों की समिति ने पुनः मूल्यांकन किया और ये पाया कि इनके दोनों ही जो ऑप्शन है वो सही है। विशेषज्ञों की राय के अनुसार वर्णित प्रश्न के विकल्प ए के साथ साथ विकल्प 3 भी सही उत्तर पाया गया है। उन्होंने बताया कि शिक्षा बोर्ड द्वारा परीक्षार्थियों के हित में वर्णित प्रश्न के विकल्प ए के साथ विकल्प 3 को भी सही मानते हुए संबंधित परीक्षार्थियों को जिनके द्वारा विकल्प 3 को उत्तर मानते हुए गोला भरा था उनको लाभ देने का निर्णय किया गया है। बोर्ड के इस फैसले से लगभग 1308 कैंडिडेट और HTET पास होंगे। ऐसे सभी कैंडिडेट्स की बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन करवाई जाएगी और जल्दी ही उसका जो रिजल्ट है फिर वो घोषित कर दिया जाएगा। तो दोस्तों बड़ी अपडेट है, HTET 2023 का जो रिजल्ट है वो रिवाइज होगा और लगभग 1308 HTET कैंडिडेट और पास होंगे, क्योंकि एक क्वेश्चन का सही उत्तर मानने के बाद दो ऑप्शन ये जो 1308 कैंडिडेट है ये पास होंगे। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। धन्यवाद।